प्राइवेट सोर्स से फंडिंग लाने की बात भी हुई। External commercial borrowing private sector में क्या होता है, जैसे कंपनी माना रिलायंस ग्रुप, टाटा ग्रुप, वो अगर विदेश से लोन ले लें तो वो लोन डॉलर में आएगा। लेकिन देश की हालत इतनी खराब थी कि कोई भी foreign organisation, foreign bank Indian companies को डॉलर में लोन देने को तैयार नहीं था। हालत तो ये तक थी कि जो एसबीआई के फॉरेन ब्रांचों में डॉलर बचे हुए थे वो भी वहाँ से निकल रहे थे। इंडिया पे ट्रस्ट बहुत चला गया था उस समय। एनआरआईज जो नॉर्मली इंडिया में डॉलर लेके आते हैं वो अपना डॉलर विड्रॉ करने लग गए। करीब एक बिलियन डॉलर एनआरआईज ने विड्रॉ कर लिए। government सोच रही थी हम क्या स्कीम लाएं कि एनआरआई से पैसा आए, बट सफल नहीं हो पा रही थी बिकॉज बहुत बड़ा क्रेडिबिलिटी क्राइसिस था। एक अनस्टेबल government का होना इस तरीके से इकोनॉमिक और फाइनेंशियल प्रॉब्लम क्रिएट करता है। Hello everyone, welcome to ixamBee for 50% faster preparation. मेरा नाम है Chandraprakash Joshi और आज की वीडियो में मैं आपको बताता हूँ किसी RBI Officer की एकदम नींद उड़ा देने वाली रात की बात। बात है 3 जुलाई 1991। रात को RBI ऑफिस से एक छोटा ट्रक निकलता है जिसके साथ बहुत हाई लेवल की सिक्योरिटी है। RBI के एक जनरल मैनेजर इस मिशन के इंचार्ज हैं। सिक्योरिटी Officer को इस बात का तो अंदाजा है कि इसमें डेफिनेटली कुछ ज़्यादा हाई सिक्योरिटी मामला है कि नॉर्मली जो करेंसी नोट से भरा हुआ ट्रक होता है उसकी सिक्योरिटी इतनी ज़्यादा नहीं होती है। बट ये पूरा मामला चल क्या रहा है, इसमें हम क्या लेके जा रहे हैं, कहाँ लेके जा रहे हैं, इसकी कंप्लीट डिटेल RBI के जनरल मैनेजर को असाइनमेंट मिला था। 47 मैट्रिक टन ऑफ गोल्ड लेके जाना है लंदन बैंक ऑफ इंग्लैंड के पास, और वो भी गिरवी रखने के लिए। रास्ते में एयरपोर्ट को जाते हुए जब गोल्ड से भरे हुए इस ट्रक का टायर फटा तो उसके बाद क्या हुआ ये बात मैं आगे बताता हूँ, लेकिन पहले ये समझना ज़रूरी है कि ऐसी क्या मजबूरी आ गई थी कि RBI को 47 मैट्रिक टन गोल्ड गिरवी रखना पड़ा। क्या और कोई ऑप्शन नहीं बचा था देश में? हमारे देश में पर्टिकुलरली सोने के प्रति बहुत इमोशनल अटैचमेंट है। जब मैं माइक्रो फाइनेंस में काम करता था तो मैंने देखा है स्पेशली गांव-गांव में कि लोग अपने घर का सोना मुसीबत के लिए रखते हैं। आपने बड़े बूढ़ों को कहते हुए सुना भी होगा कि घर का सोना मुसीबत में काम आता है। और हमारे ये सेंटिमेंट इतने स्ट्रांग हैं कि मुसीबत में भी, एकदम मुसीबत में भी हम ये सोना बेचना नहीं चाहते हैं। आप अपने घर में पता लगाइए, एंसेस्ट्रल गोल्ड वो हर पीढ़ी दर पीढ़ी बढ़ रहा होगा। अगर कोई बहुत बड़ी मुसीबत भी आ जाती है तो हम सोचते हैं उसे थोड़ा टाइम के लिए गिरवी रख लें और उसके बाद उस गोल्ड को हम छुड़ा लें। कोई भी नहीं चाहता है कि पेरेंटल गोल्ड बेचा जाए। और यही काम देश की सरकार ने, यही काम RBI ने उस समय किया। सबसे अच्छा ऑप्शन यही नजर आया जब देश में बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस आया था। याद करिए इस सीरीज का पहला वीडियो जब मैंने बताया था कि वेंकटरमन साहब जब फाइनेंस सेक्रेटरी थे उनके टाइम में देश में किस तरीके से फिस्कल डेफिसिट बढ़ गया था। 1980 के दशक में सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों के फिस्कल डेफिसिट की हालत बहुत ही नाजुक थी। फिस्कल डिसिप्लिन था नहीं और ये continued year on year fiscal deficit Bharat सरकार के लिए प्रॉब्लम खड़ी करे जा रहा था। 9.4% तक अगर हम कंबाइंड बात करें स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट के फिस्कल डेफिसिट की, RBI ने एसएलआर की लिमिट, सीआरआर एसएलआर की लिमिट इतनी बढ़ा रखी थी क्योंकि एसएलआर में बैंकों को गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट करना पड़ता है। गवर्नमेंट के बोरोइंग प्रोग्राम को सपोर्ट करने के लिए एसएलआर और सीआरआर के माध्यम से बैंकों का करीब 50% पैसा तो RBI और सरकार के पास आ जा रहा था। आज के जमाने में आप सोच भी नहीं सकते कि अगर बैंक अपना आधा डिपॉजिट भारत सरकार के पास और RBI के पास रखेगा तो बाकी में वो क्या लोन करेगा और कैसे प्रॉफिट कमाएगा। That was also one of the important reason कि बैंक भी बिलीव कर रहे थे, public sector institution in general believe कर रहे थे, और ये वो जमाना है जिसको हम बोलते हैं लाइसेंस राज। ये सारे एक्शंस बहुत ही कोऑर्डिनेटेड हो रहे थे और बहुत सीक्रेट तरीके से हो रहे थे। भारत सरकार और RBI ने देश में लोगों को उस समय बताया भी नहीं कि हम सोना गिरवी रख रहे हैं, और उससे पहले 20 मैट्रिक टन सोना बेचा भी गया। यहाँ पर क्या-क्या ऑप्शंस भारत सरकार ने और RBI ने इवेल्युएट किए करंट अकाउंट डेफिसिट को संभालने के लिए। सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी बैलेंस ऑफ पेमेंट में यहाँ पे उस समय का बढ़ता हुआ current account deficit. Current account deficit के कॉन्सेप्ट को बहुत सिंपल तरीके में ऐसे समझ लीजिए, जब किसी देश द्वारा इंपोर्ट की जा रही वस्तुओं, गुड्स एंड सर्विसेज दोनों ले लीजिए, गुड्स एंड सर्विसेज की जो वैल्यू है उसके द्वारा एक्सपोर्ट की जा रही गुड्स एंड सर्विसेज की वैल्यू से ज़्यादा हो जाती है तो करंट अकाउंट डेफिसिट क्रिएट होता है। क्योंकि जब हम इंपोर्ट कर रहे हैं, इंपोर्ट के लिए आप मेजर कमोडिटी माना ऑयल मान लीजिए, हम इंपोर्ट कर रहे हैं, इंपोर्ट करते वक्त हमें पेमेंट करना है डॉलर में, तो हमारे डॉलर खर्चा हो रहे हैं, और जब हम एक्सपोर्ट करते हैं तो हमें पेमेंट मिलती है डॉलर में, तो हमारे डॉलर अर्न हो रहे हैं। जब डॉलर का खर्चा ज़्यादा हो रहा है और डॉलर की कमाई कम हो रही है, खड़ा होता है करंट अकाउंट डेफिसिट। मैंने इस सीरीज के पहले वीडियो में भी बताया था, अगर आपने अभी नहीं देखा तो प्लीज उसको देखिए। उस समय हमारे फॉरेक्स रिजर्व की हालत ये थी, करीब वन बिलियन डॉलर था, जो केवल दो हफ्ते का इंपोर्ट बिल पेमेंट करने लायक रह गया था। इन्फ्लेशन भी 12 से 15% तक की रेंज में जाने लग गया था। Negative industrial growth, confidence crisis और जंक रेटिंग, एसएनपी की जंक रेटिंग की बात भी मैंने उस वीडियो में बताई है। भारत सरकार ने और RBI ने मिलकर करंट अकाउंट डेफिसिट को प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए अलग-अलग ऑप्शन इवेल्युएट किए, जैसे कि भारत सरकार की प्रॉपर्टी जो विदेशों में प्रॉपर्टी है उसको कुछ बेच दिया जाए। इंडियन एम्बेसी की जो बिल्डिंग है टोक्यो में उसको बेचने का प्रपोजल डिस्कस किया गया, लेकिन शायद लगा ये बात भी लीक हो जाएगी और वैल्यू भी बहुत ज़्यादा नहीं आने वाली है। और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में तो ये तक डिस्कस हुआ कि हम डिफॉल्ट कर जाएं।
हाँ, देश भी कई बार डिफॉल्ट करते हैं, आपको रिसेंटली याद होगा ना, श्रीलंका ने डिफॉल्ट किया अपने डेट ऑब्लिगेशंस पे। तो हो क्या रहा था, जो 80 के दशक में जब वो फिस्कल डेफिसिट हमारा बढ़ता जा रहा था तो इंडिया लोन लिए जा रहा था आईएमएफ से, वर्ल्ड बैंक से, हमारे ऊपर लोन ऑब्लिगेशंस बढ़ते जा रहे थे। अब लोन लिए हैं तो आपको उसका ब्याज भी पे करना है और उसका प्रिंसिपल भी वापस लौटाना है। अगर इंडिया अपने अपने लोन पे डिफॉल्ट कर जाए, ये उसके लिए बहुत बड़ा क्रेडिबिलिटी क्राइसिस खड़ा करने वाला था। RBI ने भारत सरकार को स्ट्रिक्टली मना किया कि डिफॉल्ट जैसी बात हमें नहीं करनी है, क्योंकि उसके बाद हमारी हालत और खराब हो जाएगी आगे चल के। हमें हर हालत में अपनी क्रेडिबिलिटी बनाए रखनी है। सरकार बहुत कोशिश कर रही थी कि हमें शॉर्ट टर्म क्रेडिट मिल जाए, चाहे आईएमएफ से, वर्ल्ड बैंक से, मल्टीलेटरल एजेंसीज होती हैं जैसे एशियन डेवलपमेंट बैंक या इवन बाईलेटरल कि हमें कोई कंट्री, जैसे कि थोड़ी बात चल रही थी एक आध कंट्रीज के साथ, वो कंट्री हमें कुछ लोन दे दें, छोटे मोटे अमाउंट आए भी, बट बिल्कुल भी वो सफिशिएंट नहीं थे हमारे करंट अकाउंट डेफिसिट को मैनेज करने के लिए। प्राइवेट सोर्स से फंडिंग लाने की बात भी हुई, external commercial borrowing. Private sector में क्या होता है, जैसे कंपनी माना रिलायंस ग्रुप, टाटा ग्रुप, वो अगर विदेश से लोन ले लें तो वो लोन डॉलर में आएगा, लेकिन देश की हालत इतनी खराब थी कि कोई भी foreign organisation, foreign bank Indian companies को डॉलर में लोन देने को तैयार नहीं था। हालत तो ये तक थी कि जो एसबीआई के फॉरेन ब्रांचों में डॉलर बचे हुए थे वो भी वहां से निकल रहे थे। इंडिया पे ट्रस्ट बहुत चला गया था उस समय। एनआरआईज जो नॉर्मली इंडिया में डॉलर लेके आते हैं वो अपना डॉलर विड्रॉ करने लग गए। करीब एक बिलियन डॉलर एनआरआईज ने विड्रॉ कर लिए। government सोच रही थी हम क्या स्कीम लाएं कि एनआरआई से पैसा आए, बट सफल नहीं हो पा रही थी बिकॉज बहुत बड़ा क्रेडिबिलिटी क्राइसिस था। एक अनस्टेबल government का होना इस तरीके से इकोनॉमिक और फाइनेंशियल प्रॉब्लम क्रिएट करता है। ये बात है उस समय की जब चंद्रशेखर साहब प्राइम मिनिस्टर थे, लेकिन वो भी टेम्परेरी, क्योंकि उनसे सपोर्ट हटा लिया था कांग्रेस ने और मालूम था कि देश में चुनाव होने वाले हैं, बट चुनाव के बाद भी कौन से स्टेबल government बनेगी इस बात की कोई क्लैरिटी नहीं। और एक तरीका था कि किसी तरीके से इंपोर्ट को कम किया जाए जिससे कि हमारे कम से कम डॉलर खर्चा हो और हम एक्सपोर्ट को प्रमोट करें। इंपोर्ट को कम करने का मतलब और रेस्ट्रिक्शंस लगाना। बहुत सारे रेस्ट्रिक्शन लगा चुकी थी भारत सरकार की, कोई भी बड़े अमाउंट का एक्सपोर्ट के लिए अप्रूवल लेनी पड़ रही थी। और मैंने तो ये भी सुना है कि बड़े-बड़े फिल्म स्टार RBI ऑफिस के बाहर लाइन लगाते थे जब उन्हें शूटिंग करने के लिए विदेश जाना होता था। मेरे को किसी ने मुंबई ऑफिस में एक बार ये भी बताया था कि अमिताभ बच्चन RBI के ऑफिस में आके लाइन लगाते थे कि रूल ये था कि आपको पर्सनली आना पड़ेगा, अगर आपको विदेश जाना है आपको लिमिटेड अमाउंट ऑफ डॉलर मिलेंगे और उसके लिए आपको खुद आना पड़ेगा। इतने सारे रेस्ट्रिक्शंस के बाद भी हमारे देश में लगातार बैलेंस ऑफ पेमेंट का क्राइसिस बना हुआ था। पहले सरकार ने सोचा थोड़ा सा सोना बेच देते हैं, डायरेक्टली बेचना खराब लगेगा, तो एक्चुअली सरकार ने सोना एसबीआई को दिया। 20 मैट्रिक टन की बात हो रही है ये ये 20 मैट्रिक टन एसबीआई ने यूनियन बैंक ऑफ स्विट्जरलैंड को बेचा।
और रीपर्चेज एग्रीमेंट के साथ, और ये बात पब्लिक में बिल्कुल लीक नहीं हो रही है, बट अरेंजमेंट ऐसा रखा कि इसको एसबीआई बाद में रीपर्चेज कर सकता है, और इससे 200 मिलियन आए। 200 मिलियन की बात हो रही है, आज हमारे पास कितना है? 600 बिलियन से ज़्यादा फॉरेक्स रिजर्व। उस समय 200 मिलियन के लिए भी हम सोना बेच रहे हैं, उससे भी सफिशिएंट काम नहीं हुआ। फिर ये बात हुई कि हम RBI का सोना गिरवी रख देते हैं और 47 मैट्रिक टन सोना RBI के वॉल्ट से बैंक ऑफ इंग्लैंड ले जाया गया। उसके अगेंस्ट बैंक ऑफ इंग्लैंड ने और बैंक ऑफ जापान ने RBI को 405 मिलियन यूएसडीज दिए और ये काम इतने सीक्रेसी से किया गया कि जनता में किसी को पता ना चले। सरकार को डर ये था अगर ये बात लीक हो गई तो चुनाव में वह हारेंगे ही और उसके अलावा देश की क्रेडिबिलिटी पर और बुरा असर पड़ेगा। एक और सजेशन बीच में आया था कि एनआरआईज को अपना डिपॉजिट विड्रॉ करने से मना कर दिया जाए, उस पर सरकार बैन लगा दे, बट उस पर भी RBI का ओपिनियन क्लियर था, वो करने से कॉन्फिडेंस खराब होगा। मैंने किसी एक पोस्ट में पढ़ा था तो RBI के जनरल मैनेजर जो वो चार्टर्ड प्लेन में ये गोल्ड को दो बार लेके गए इंग्लैंड में, वो बता रहे थे कि किस तरीके की उनकी कितनी टेंशन थी। एक तो वो इतना हाई वैल्यू गुड को ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं एंड सेकेंडली इस मिशन की कंप्लीट सीक्रेसी रखनी है in the interest of the nation. जब ये ट्रक मुंबई एयरपोर्ट की ओर जा रहा था, रास्ते में इस ट्रक का टायर फट गया। टायर फटा तो लोगों की अटेंशन आई, लोग इकट्ठा हो गए आजू बाजू से देखने के लिए, सिक्योरिटी ने घेर लिया चारों ओर से। Why we Reddy साहब जो बाद में RBI गवर्नर रहे, उस समय तो फाइनेंस मिनिस्ट्री में थे, उन्होंने अपनी बुक में लिखा हुआ है, अच्छा था उस समय लोगों के पास मोबाइल फ़ोन नहीं होते थे, अगर आज की बात होती तो वो फोटो खींच के वीडियो बन के यूट्यूब में और ट्विटर में कितना हंगामा खड़ा हो गया होता, शायद उस ट्रक को मूव करना मुश्किल हो जाता। लेकिन उस समय लोग आए, इकट्ठा हुए, उनने कुछ समझा, सरकारी माल को जा रहा है, सिक्योरिटी है, और लोग देख के चले गए। उसके बावजूद भी एक क्यूरियस आदमी ने एयरपोर्ट पे बोलते हैं इसका एक फोटोग्राफ ले लिया। जब ये गोल्ड एक चार्टर्ड प्लेन में जो स्पेशली इसी काम के लिए हायर किया गया, जब उसको लोड कर रहे थे तो उस समय किसी ने एक फोटोग्राफ ले लिया था, लेकिन ये बात उस समय मीडिया के पास लीक नहीं हुई। इसके बाद जो डेवलपमेंट हुए वो मैं फर्स्ट वीडियो में बता चुका हूं। क्या आपको मालूम है इस सोने का उसके बाद क्या हुआ? क्या ये सोना RBI ने वापस लाया? और जो एसबीआई ने सोना बेचा था उसका क्या हुआ? थोड़ा आप भी मेहनत करो, गूगल करो, पढ़ो and write in the comment, ask your question. My job is here to demystify the working of RBI and help you in unfolding your potential. Make your job preparation 50% faster. आपको वीडियो अच्छा लगा प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Wish you all the best for your preparation.